Hello students, welcome to UPCISS Tally Prime series का लेक्चर नंबर 26 है और आज हम इस वीडियो में जनवरी मंथ की जो एंट्री है इनको पूरा कंप्लीट करेंगे tally prime सॉफ्टवेयर में। और पिछले वीडियो में हम दिसंबर तक कंप्लीट कर चुके हैं। यहाँ पर आप डे बुक में देख सकते हैं ये दिसंबर तक एंट्रियाँ सारी कंप्लीट हो गई हैं। ठीक है, चलिए वापस आते हैं और चलते हैं यहाँ पर ट्रांजेक्शन में, वाउचर्स में। और यहाँ पर सबसे पहले तो हम डेट चेंज करेंगे। डेट यहाँ पर अब की बार देखिए हमारी क्या होगी, जनवरी है तो यहाँ पर वन माइनस वन डालेंगे और एंटर करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ऑटोमेटिक यहाँ पर जो है फर्स्ट जनवरी ईयर अपने आप चेंज कर लेगा, 2021 हो जाएगा। ठीक है, अभी तक हमारा 2020 चल रहा था लेकिन अभी ईयर जो है वो चेंज हो गया, फर्स्ट जनवरी 2021 हो गया है। ठीक है, जो कि फाइनेंशियल ईयर जो है वो हमारा वही है 20 से 21 तक। ठीक है, चलिए तो यहाँ पर ये हमने कंप्लीट कर लिया। यहाँ पर ये एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू आ गया, इसको अभी हम हटा देंगे। ठीक है, अभी पड़ा रहने देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। चलते हैं यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन है mister Verma paid office rent, यानी कि यहाँ पर इन्होंने जो है रेंट दिया है चेक द्वारा। तो वाउचर पेमेंट होगा, डेबिट में आपका रेंट हो जाएगा। तो यहाँ पर हम आर बटन प्रेस करेंगे और रेंट एक्सपेंसेस सेलेक्ट कर लेंगे, जो एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू आ रहा था वो हट जाएगा। ठीक है, रेंट कितना दिया यहाँ पर देखिए पच्चीस सौ रुपये दिया है और क्रेडिट में H D F C bank और एंटर करते हैं और इस एंट्री को एक्सेप्ट करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में mister Verma received thirty thousand in cash from Engro designer. ठीक है, इनग्रो डिजाइनर से तीस हज़ार रुपये जो है नगद हमें मिला है, तो वाउचर यहाँ पर रिसिप्ट हो जाएगा। क्यों मिला है ये आपको पता होगा। और क्रेडिट में यहाँ पर होंगे इनग्रो डिजाइनर, क्योंकि ये पैसा दे रहे हैं, इनको बयालीस हज़ार पाँच सौ रुपये देना है लेकिन इन्होंने तीस हज़ार रुपये अभी के लिए दे दिया है। ठीक है, और इसको हम एडजस्ट करेंगे इससे और एडजस्ट कर लेंगे। डेबिट में यहाँ पर आपका हो जाएगा H D F C bank, क्योंकि हमें चेक द्वारा पेमेंट जो है इन्होंने किया है। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक बार कंफर्म करते हैं। देखिए यहाँ पर जो है कैश द्वारा पेमेंट हमें मिला है लेकिन हमने बैंक कर दिया है, तो इसको अभी तुरंत सही कर लेते हैं। सही कैसे करेंगे, पेज अप की प्रेस करेंगे और तुरंत वो एंट्री एडिटिंग मोड में आ जाएगी जो हमने लास्ट टाइम की थी। पेज अप से एक एक करके हम ऊपर जा सकते हैं। ठीक है, यानी कि प्रीवियस एंट्री पे जा सकते हैं। और यहाँ पर इसको हम कैश करके और एक्सेप्ट कर लेते हैं। या फिर इसको सही करने का दूसरा तरीका क्या था आपको पता होगा, डे बुक में चलते और यहाँ पर हम देखते कि इस डेट में अभी तो फिलहाल दो ही एंट्रियाँ की हैं और इसको यहाँ से एडिट करके हम सही कर सकते थे, जो भी डेबिट या क्रेडिट जो भी अमाउंट वगैरह चेंजेस करने थे। और एक बार बता देते हैं कि अगर लेजर हमें एडिट करना है तो लेजर पे जाके सीधे कंट्रोल के साथ एंटर बटन दबाना है और यहाँ पर हम लेजर में कोई मीनिंग या अंडर कोई ऑप्शन ऑन ऑफ करना हो या जो भी करना है यहाँ पर हम कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ से भी लेजर जो है वो हम एडिट कर सकते हैं, लेकिन अगर सिर्फ लेजर आपको एडिट करना है तो फिर यहाँ पर एंट्री में आके इस तरह से नहीं, आपको सीधे जाना है अल्टर में। कहाँ जाना है, अल्टर, टैली में अल्टर मतलब एडिटिंग को बोलते हैं, अल्टर में जाना है यानी एडिटिंग करनी है किसकी, लेजर की। और यहाँ पर आप उस लेजर को बाकायदा यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं जो भी लेजर आपको एडिट करना है, और फिर यहाँ पर डायरेक्ट आप एडिट करके उसको एक्सेप्ट कर सकते हैं। क्लियर है, तो इस तरीके से हम कोई भी लेजर यहाँ से क्रिएट भी कर सकते हैं। यहाँ पर आप जाके जो है लेजर में जाके यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं। आप ऊपर ऑप्शन देख रहे हैं यहाँ पर क्रिएट में। ठीक है, आप अल्टर में जाकर के भी वहाँ से क्रिएट कर सकते हैं या क्रिएट में जाके तो आप सीधे क्रिएट ही कर सकते हैं। क्लियर है, चलिए तो यहाँ पर ये चीज़ हो गई। वापस चलते हैं अकाउंटिंग वाउचर में, एंट्री हमने वो सही कर ली है। अगला क्वेश्चन है मिस्टर वर्मा पेड सैलरी, यहाँ पर सैलरी चेक द्वारा पे की गई है। वाउचर पेमेंट डेबिट में आपका हो जाएगा सैलरी एक्सपेंसेस कितना है, बारह हज़ार रुपये।
और एंटर करते हैं यहाँ पर सैलरी शुभम की कितनी है सात हज़ार पाँच सौ और गीता की यहाँ पर है पैंतालीस सौ रुपये। एक्सेप्ट करते हैं क्रेडिट में एच डी एफ सी बैंक और इसको भी यहाँ पर हम एक्सेप्ट करते हैं, ये एंट्री कंप्लीट हो गई। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए सात सौ पचास रुपये ऑफिस मेंटेनेंस का पे किया गया है और कैश में है, हाँ कैश में है, ठीक है। वाउचर पेमेंट डेबिट में ऑफिस मेंटेनेंस, ऑफिस मेंटेनेंस सात सौ पचास रुपये, क्रेडिट में यहाँ पर आपका कैश हो जाएगा और इस एंट्री को भी हमने एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन में mister Verma received thirty five thousand by cheque as consulting revenue, यानी कि पैंतीस हज़ार रुपये का चेक मिला है कंसल्टिंग रेवेन्यू यानी कि इनकम हुई है, सीधी सी बात है, वाउचर रिसिप्ट हो जाएगा। अब ये एंट्रियां तो आप अच्छे से समझ चुके हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर कंसल्टिंग रेवेन्यू कितना चेक मिला है देख लेते हैं एक बार, पैंतीस हज़ार रुपये, ठीक है, पैंतीस हज़ार रुपये। देखिए बेसिक्स क्लियर होते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होती है, सारी चीज़ें आपको आसानी से समझ आ जाती है। और ये बारह मंथ की एंट्री हम पूरा प्रैक्टिकली इसीलिए करवा रहे हैं ताकि जो है आपकी अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए, ठीक है। जितनी अच्छी प्रैक्टिस होगी आप उतना ही अच्छी तरीके से वर्क कर सकते हैं बिना किसी गलती के। तो यहाँ पर देखिए डेबिट में एच डी एफ सी बैंक था और इसको हम एक्सेप्ट करते हैं, ये एंट्री भी कंप्लीट हो गई। अगला क्वेश्चन है mister Verma withdraw fifty thousand capital from firm by cheque, यानी कि मिस्टर वर्मा ने क्या किया है, पचास हज़ार रुपये जो है वो विड्रॉ किया है चेक द्वारा, ठीक है। अब ये क्या है, तो इसको हम चाहें तो विड्रॉ वाले में डाल सकते हैं, ठीक है। जो विड्रॉ हम लेते नहीं हर महीने निजी खर्च के लिए पाँच हज़ार, छः हज़ार, सात हज़ार, तो हम चाहें तो पचास हज़ार की एंट्री उसी में पास कर सकते हैं पर्सनल यूज के लिए। लेकिन पर्सनल यूज के लिए हम उसमें इसको इसलिए नहीं पास करेंगे क्योंकि पचास हज़ार रुपये की अगर हमें ज़रूरत है तो सीधे सीधे हम फिर कैपिटल से निकालेंगे। एक्चुअली में होता क्या है, देखिए आपको याद होगा कि हर महीने जब हम लास्ट में विड्रॉल करते हैं सात हज़ार, पाँच हज़ार जो भी है, मतलब अपने निजी खर्च के लिए, तो वो हम अलग इसीलिए करते हैं ताकि हमें पता चले कि एक साल में निजी खर्च के लिए हमने कितना पैसा लिया है, ठीक है, बिजनेस से कितना पैसा निजी खर्च के लिए लिया है, अलग इसीलिए करते हैं ताकि पता चले। वरना चाहें तो हम इस एंट्री को यहाँ पर विड्रॉ वगैरह ना बना के सीधे हम कर सकते हैं। जो अर्पित कुमार ने बिजनेस में पैसा लगाया था, क्रेडिट हुए थे, तो हम हर महीने डेबिट कर दे, डेबिट कर दे अर्पित कुमार को पाँच हज़ार, दस हज़ार जो भी निजी खर्च के लिए निकालते हैं, हम इस तरह से भी एंट्री कर सकते हैं एक ही लेजर पर, लेकिन फिर पता नहीं चलेगा कि किस महीने कितना निकाला है, ठीक है। तो यहाँ पर ये पचास हज़ार की एंट्री हम चाहें तो डेबिट में यहाँ पर विड्रॉल करके और क्रेडिट में यहाँ पर H D F C bank कर सकते हैं, लेकिन फिर ये पचास हज़ार जो है वो निजी खर्च में चला जाएगा और ये जो पचास हज़ार है ये निजी खर्च के लिए नहीं निकाला है, ठीक है। अब पता कैसे चला कि निजी खर्च के लिए नहीं निकाला है, तो यहाँ पर अभी आपको हम बता देते हैं, लेकिन जब रियल वर्क कर रहे होंगे तो वहाँ पर आपको पता रहेगा कि जो पचास हज़ार ले रहे हैं वो निजी खर्च के लिए ले रहे हैं या फिर कोई मतलब जरूरत, हालांकि है तो एक तरीके से निजी खर्च के लिए ही, क्योंकि अगर यहाँ पर पर्सनल यूज नहीं होता, बिजनेस से रिलेटेड अगर कोई सामान खरीदना होता तब तो फिर हम पैसा निकालते थोड़ी। तो फिलहाल यहाँ पर कोई भी ज़रूरत हो सकती है, बड़ा अमाउंट है, इसलिए हम क्या करेंगे यहाँ पर डेबिट में कर देंगे अर्पित कुमार को। डेबिट में अर्पित कुमार जो कैपिटल अकाउंट था क्रेडिट में होते थे हमेशा जब बिजनेस में पैसा लगाते थे, लेकिन यहाँ पर अब की बार पचास हज़ार से डेबिट कर देंगे और क्रेडिट यहाँ पर हम कर देंगे एच डी एफ सी बैंक को, ठीक है। तो क्या होगा कि अभी तक आपको याद होगा कि कैपिटल अकाउंट में हर महीने चार लाख रुपए जो है वो आता था, लेकिन अब की बार वहाँ पर तीन लाख पचास हज़ार ही दिखाएगा, ठीक है, क्योंकि वहाँ से सीधे सीधे डायरेक्ट पचास हज़ार माइनस हो जाएगा। तो आप समझ चुके होंगे। चलिए यहाँ पर इसको प्रैक्टिकली करते हैं। वाउचर यहाँ पर पेमेंट होगा, डेबिट में यहाँ पर हो जाएंगे अर्पित कुमार, ठीक है, जो बिजनेस के ऑनर हैं। तो इनका यहाँ पर आप करंट बैलेंस देख सकते हैं, अभी चार लाख रुपए है, लेकिन पचास हज़ार से हम डेबिट कर देंगे तो माइनस हो जाएगा, इंस्टेंट तुरंत माइनस हो जाएगा, ठीक है। और क्रेडिट में यहाँ पर कर देंगे H D F C bank को। क्लियर है। फाइनली इस एंट्री को हम एक्सेप्ट करते हैं और ये एंट्री भी एक्सेप्ट हो गई। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है mister Verma paid two thousand three hundred by cheque mobile phone bill, यानी कि तेईस सौ रुपये चेक द्वारा यहाँ पर टेलीफोन बिल दिया गया है। तो वाउचर पेमेंट डेबिट में टेलीफोन एक्सपेंसेस कितना है, तेईस सौ रुपये है, और क्रेडिट में यहाँ पर H D F C bank और यहाँ पर इसको भी हम एक्सेप्ट करते हैं। ये एंट्री भी कंप्लीट हो गई है। अगला क्वेश्चन है mister Verma paid one thousand fifteen cash toward electricity charge, यानी बिजली का बिल दिया है और ये कैश में दिया है, और कन्वेंस भी जो है वो कैश में है, तो दोनों को एक में कर देते हैं। यहाँ पर कैश इलेक्ट्रिसिटी बिल एक हज़ार पचास है, तो वाउचर पेमेंट और इलेक्ट्रिसिटी बिल, इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेज कहाँ गया, ये रहा, ठीक है। इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेज कितना है, एक हज़ार पचास, और दूसरी बार डेबिट यहाँ पर हो जाएगा कन्वेंस एक्सपेंसेज। कन्वेंस एक्सपेंसेज कितना अमाउंट है एक बार कंफर्म करते हैं, अट्ठारह सौ रुपये है कन्वेंस का, और क्रेडिट में यहाँ पर आपका कैश हो जाएगा और ये एंट्री भी हमने कंप्लीट कर ली। फिर यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन है mister withdraw eight thousand cash for personal use. देखिए यहाँ पर ये जो आठ हज़ार निकाले हैं ये भी कैपिटल से ही माइनस होता है, लेकिन इसको हम तब तक टेम्परेरी बेस पर विड्रॉल में रखते हैं, जैसा कि आपको पता है, ठीक है। तो ये निजी खर्च के लिए निकाला है, तो ये भी, इसकी भी एंट्री हम पास करेंगे। हालांकि जो ये पचास हज़ार निकाला था कैपिटल से, ये भी मतलब जो है निजी खर्च के लिए ही निकाला था, लेकिन आ, हो सकता है कि बिजनेस में चार लाख की ज़रूरत ना हो, पचास हज़ार रुपये ले करके कोई दूसरा बिजनेस या कुछ अलग मतलब टाइप का खर्च करना चाहते हो, इसलिए पचास हज़ार रुपये सीधे कैपिटल से निकाल लिए, ठीक है। मतलब बिजनेस की पूंजी को सीधे सीधे कम कर दिया पचास हज़ार रुपये, आई थिंक समझ गए होंगे। लेकिन ये जो आठ हज़ार निकल रहा है ये भी बिजनेस की पूंजी से कम ही हो रहा है, लेकिन इससे हमें ये रिकॉर्ड मेंटेन हो रहा है कि हाँ ये पैसा हमारे निजी खर्च यानी पर्सनल यूज में ही जा रहा है, घर के खर्च में, ठीक है। तो यहाँ पर ये आठ हज़ार रुपये आपका हो जाएगा, वाउचर पेमेंट होगा, डेबिट में विड्रॉल्स आठ हज़ार रुपये, और एंटर करते हैं और क्रेडिट में यहाँ पर कैश हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं विड्रॉल्स का करंट बैलेंस कितना है, सड़सठ हज़ार रुपये, यानी कि अभी जनवरी चल रहा है तो अप्रैल से लेकर के जनवरी तक यहाँ पर जो मिस्टर अर्पित कुमार हैं वो ट्रैक कर सकते हैं कि हाँ अप्रैल से लेकर जनवरी तक इतने महीने हमने सड़सठ हज़ार रुपये निजी खर्च में इस्तेमाल किए हैं, ये ट्रैक कर सकते हैं। लेकिन अगर पचास हज़ार वाली एंट्री भी यही कर देते तो फिर ये उसमें भी जुड़ जाता, तो फिर ये ट्रैक नहीं कर पाते, ठीक है। तो एक्सेप्ट करते हैं और देखिए यहाँ पर ये एंट्री भी कंप्लीट हो गई और फटाफट चेक करते हैं इसका ट्रायल बैलेंस। ट्रायल बैलेंस में टोटलिंग जो आ रही है वो आठ इक्यासी पाँच सौ आ रही है। चलते हैं ट्रायल बैलेंस चेक करते हैं। तो यहाँ पर टोटलिंग जो है वो सही है आठ इक्यासी पाँच सौ। इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस कितना है बाईस उनहत्तर पचास, बाईस उनहत्तर पचास सही है। और फिर उसके बाद यहाँ पर इनकम पाँच पंद्रह, तो इनकम भी वही है, और चार बानवे जीरो पचास ठीक है, पंचानवे पाँच सौ ये भी ठीक है, सोलह पाँच सौ ये भी ठीक है, और बचा आपका देखिए साढ़े तीन लाख और सड़सठ हज़ार, तो यहाँ पर सड़सठ साढ़े तीन लाख सही है सारी चीज़ें।
कैश बैंक कितना है तीन सोलह चार सौ पचास और यहाँ पर कितना है तीन सोलह चार सौ पचास, एक छब्बीस सात सौ, एक छब्बीस सात सौ। तो सारी चीज़ें सही है, यहाँ पर ट्रायल बैलेंस सही है। तो जनवरी मंथ तक की जो एंट्री है वो कंप्लीट हो गई है और जिसके बाद यहाँ पर आपका अगला जो मंथ है वो है फरवरी, और फरवरी की एंट्री हम अगले महीने देखेंगे। फिर यहाँ पर आपका इस Case Study 1 का लास्ट मंथ होगा मार्च, और मार्च के बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ अलग टाइप की न्यू एंट्री होंगी जिसको हम बोलते हैं प्रोविजन एंट्री, डिप्रिसिएशन एंट्री और adjustment entry, other adjustment, closing entry, इन सभी को भी हम पूरा प्रैक्टिकली देखेंगे। और फाइनली इसका जो है क्लोजिंग बैलेंस रेडी करके ओपनिंग बैलेंस एक नई कंपनी में डालेंगे और नेक्स्ट ईयर की भी, नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर की भी एंट्री करेंगे। मतलब पूरा प्रैक्टिकल रहेगा। कभी भी अगर आप किसी बिजनेस को हैंडल करेंगे तो कोई दिक्कत वहाँ पर जो है नहीं आएगी। लेकिन अभी हम सर्विस ऑर्गेनाइजेशन पढ़ रहे हैं तो सिर्फ सर्विस की बात करते हैं। इतना कम Case Study 1 पूरी तरीके से कंप्लीट करने के बाद आप जो है सर्विस ऑर्गेनाइजेशन को अच्छे से हैंडल कर सकते हैं। हालांकि वो अलग बात है कि कुछ अलग टाइप के अकाउंट आपको वहाँ पर मिलेंगे, नए अकाउंट मिलेंगे, लेकिन आप उसको आसानी से समझ सकते हैं। और आगे जब हम Case Study 2 स्टार्ट करेंगे तो उससे आप इन्वेंट्री मैनेजमेंट जो है वो अच्छी तरीके से सीख सकते हैं, क्योंकि उसमें भी लगभग जो है हम छः से सात महीने तक की प्रैक्टिकल एंट्री पूरा देखेंगे। ठीक है, मतलब काफ़ी सारी एंट्रियाँ वहाँ पर भी हम देखेंगे परचेज और सेल की जीएसटी के साथ में। चलिए तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.